नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों बात करेंगे TV 18 broadcast की। 20% का अपर सर्किट इसने मारा है। आज रिजल्ट आया था, रिजल्ट को बाजार ने बहुत पॉजिटिव वे में लिया। मुझे नहीं समझ में आ रहा है आखिर बाजार ने इस रिजल्ट को इतने पॉजिटिव वे में कैसे लिया। हम रिजल्ट का एक छोटा सा आपको एनालिसिस देना चाहेंगे, छोटा सा ही, और उसके बाद आप खुद डिकोड कीजिए कि क्या बीस परसेंट का अपर सर्किट यहाँ पर लगना चाहिए था या नहीं। अभी तो लग चुका है और जिन्होंने स्टॉक खरीदा था उनको बम्पर मुनाफा हुआ है। आगे चलते हैं रिजल्ट पर और समझने की कोशिश करते हैं। देखिए कंसोलिडेटेड रिजल्ट आपके सामने हाजिर है। ये डेटा लाख में है तो इसको हम करोड़ में कन्वर्ट करके देखेंगे तो ओवरऑल सिनारियो में अगर हम कंपनी का रेवेन्यू देखना चाहें तो रेवेन्यू इनका है तेरह सौ उनहत्तर करोड़, जिसको हम तेरह सौ सत्तर करोड़ भी कह सकते हैं। यानी कि तेरह सौ सत्तर करोड़ कंपनी कमाई है इस बार। ओवरऑल जो इनकी कमाई हुई, यही कमाई जस्ट इससे पहले वाले क्वार्टर में तेरह सौ इकहत्तर करोड़ थी, यानी कि वहाँ से एक छोटा सा हमको डिप, यानी कि हम एक बार के लिए कह सकते हैं नेक टू नेक है क्या कमाई, ठीक है, रेवेन्यू जिसको कहते हैं। और ये पिछले साल के इसी क्वार्टर की अगर बात की जाए, इकतीस मार्च दो हज़ार बीस की बात की जाए, तो फिर हमको जो है प्रॉफिट जो दिखाई दिया, सॉरी प्रॉफिट नहीं, आ, जो है रेवेन्यू जो दिखाई दिया था वो था चौदह सौ उनतीस करोड़, जो कि एक हायर साइड पे था। अब ये तो हो गई बात रेवेन्यू की। अब हम आते हैं खर्चे पे। खर्चा यहाँ पर अंडर कंट्रोल है। पिछली बार के मुकाबले बारह सौ चौवन करोड़ के मुकाबले केवल ग्यारह सौ तेरह करोड़ रुपए खर्चा हुआ है। पिछले साल के इस क्वार्टर से कंपैरिजन हो रहा है और जस्ट पिछले क्वार्टर से थोड़ा सा यहाँ पर बढ़ा हुआ है। लेकिन अब बात आती है सबसे बड़ी चीज़ की, जहाँ पर प्रॉफिट हमको बहुत तगड़े से बढ़ा हुआ दिखाई दे रहा है, उसको हम डिकोड करेंगे। और क्या इस नॉर्मल से इम्प्रूवमेंट से आ, स्टॉक जो है वो बीस परसेंट का अपर सर्किट मानना चाहिए था, ये आप डिकोड कीजिए। ये मैं डिकोड नहीं कर पा रहा हूँ। एक्चुअली होता है ना, स्टॉक मार्केट में इतनी कंपनियां लिस्टेड हैं, कुछ जगहों पे ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी ऐसा कुछ हो सकता है। पॉजिटिव ट्रेड होता ये बहुत अच्छी बात थी, दो चार छः परसेंट स्टॉक ऊपर हो जाता, अच्छी बात थी। लेकिन मैं आपको बता दूं, दो करोड़ से ज़्यादा शेयर, दो करोड़ के आसपास, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, लेकिन दो करोड़ के आसपास शेयर तो केवल और केवल एन एस ई मतलब नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे डिलीवरी उठाई गई है। सोच कर देखिए, दो सौ इक्यावन करोड़ का प्रॉफिट आया इस बार। जस्ट पिछले क्वार्टर से अगर कंपेयर करें, जस्ट पिछले क्वार्टर से तो तीन सौ सतहत्तर करोड़ का प्रॉफिट था। यहाँ से एक बड़ी डिप है, लेकिन पिछले साल के इस क्वार्टर से प्रॉफिट क्लोज टू सत्तर परसेंट बढ़ गया है। और इसी चीज़ को बाजार ने बम्पर तरीके से पॉजिटिव वे में लिया है और कंपनी को बड़ा थम्सअप दिया है स्टॉक मार्केट में और दबाकर खरीदारी हुई है। अब मैं आपको बता दूं, ये इनका जो बिजनेस है थोड़ा सा सिक्लिकल टाइप का होता है, इसीलिए स्टॉक की परफॉर्मेंस ग्रोथ टाइप की नहीं हो पाती है और इसीलिए इस रिजल्ट से कंपेरिजन कुछ खास बनता नहीं। मैं बैंकों के केस में अलग बात बोलता हूँ, यहाँ पर अलग बात बोल रहा हूँ। यहाँ पर यहीं से इसका कंपेरिजन करना पड़ेगा, पिछले साल के इस क्वार्टर से करना पड़ेगा। अब मैं आपको कुछ ऐसी बातें बताना चाहूँगा जिसके कारण यहाँ पर अपर सर्किट लगने की संभावना बनी है या फिर लगी है, लगा है अपर सर्किट, ठीक है।
मैनेजमेंट की कमेंट्री बहुत टॉप क्लास की थी। मैनेजमेंट ने कहा कि हमको भी ऐसी उम्मीद नहीं थी कि हम इतना बेहतरीन रिजल्ट पेश करेंगे ऐसी सिचुएशन में जहां पर हमारे सामने कोविड का डेंट पूरा पड़ा हुआ है। आपको पता है इनके बिजनेसेस कौन से हैं, आ, मीडिया एंड मीडिया हाउसेस वगैरह हैंडल होता है, आप मनी कंट्रोल वेबसाइट भी यूज करते होंगे, तो सब चीज़ें हैं बहुत बेहतरीन पॉजिटिव वे में लिया बाजार ने इनके स्टॉक को, इवन इनकी, इनके रिजल्ट को, और बहुत ही धूम धड़ाका हुआ है स्टॉक में। आप देख सकते हो वॉल्यूम, वॉल्यूम देख रहे हो कितना भयंकर हुआ है, और यही वॉल्यूम लगभग लगभग इतना ही वॉल्यूम यहाँ पर हुआ था जब एक बढ़िया पॉजिटिव मोमेंटम आया था। स्टॉक लगातार उसके बाद डाउन ट्रेंड में चला गया था। अब इसके बाद क्या होगा वो आप खुद जानते हो, मुझे नहीं हाँ, उम्मीद है आपको मैं यहाँ पर फंसने से बिल्कुल रोकना चाहता हूँ, फंस मत जाइएगा। स्टॉक मुझे मतलब मैं कहना चाहता हूँ कि अगर एक होते हैं जो मुझे बहुत पसंद स्टॉक्स हैं, एक होते हैं जो मुझे पसंद हैं, और ये तीसरी कैटेगरी में आता है कि अगर बहुत मजबूरी हो तब मैं इसको अपने पोर्टफोलियो में डाल लूँगा, क्योंकि ऐसी घटिया कंपनी तो है नहीं। इवन अगर केवल कंपनी साइड पे हम देखना चाहेंगे तो कंपनी अच्छी है, लेकिन मैं पोर्टफोलियो में अपने नहीं डालूंगा क्योंकि मेरे जो, मेरी जो डिमांड है एक स्टॉक से वो ये फुलफिल नहीं करता है, और इसी कारण मैं इसको नहीं डालना चाहूँगा। आप यहाँ पर ट्रेड वगैरह कर सकते हो, बहुत बेहतरीन लेवल पे आकर क्लोजिंग दिया है। अब एक्चुअली ये 20% अपर सर्किट की क्लोजिंग है, लेवल तो अपने आप ही अच्छा हो जाएगा जब स्टॉक इतना ऊपर जाकर क्लोजिंग देता है। देखते हैं स्विंग रेजिस्टेंस पे जाकर खड़ा है, आगे कैसा मोमेंटम होगा वो तो हमको देखना पड़ेगा, क्योंकि ये स्टॉक ऐसा है कुछ भी औने पौने मोमेंटम कर जाता है, कभी भी कर जाता है। रिजल्ट को बाजार ने पॉजिटिव लिया, मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी, लेकिन मैनेजमेंट की कमेंट्री जो आई वो सच में कारगर थी स्टॉक मोमेंटम में, और बहुत से अच्छे बड़े प्लेयर्स ने बड़ा पैसा यहाँ पर आज बनाया है। मिलेंगे फिर से, आपको कैसी लगी वीडियो आप बताइएगा। सेफ्टी का बहुत ध्यान रखिए, अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। 10-15 मिनट इंटेंस एक्सरसाइज दिन में 2 बार ज़रूर कीजिए, जो आपके लिए बहुत कारगर साबित होगी। नमस्कार।